हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे सब्जेक्ट Social Studies की रिवीजन Worksheet 1, क्लास है फर्स्ट। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है choose the correct answer in the MCQs। बच्चों, MCQs में से हमें सही ऑप्शन को यहाँ पे चूज़ करके लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन है who teaches you in school. बच्चों, आपको स्कूल में कौन पढ़ाता है? पुलिसमैन, टीचर और डॉक्टर। तो बच्चों, स्कूल में आपको टीचर पढ़ाते हैं। Which of the following is a means of communication. बच्चों, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन हमारा यहाँ क्या है? पेन, रेडियो और वैन। तो बच्चों, रेडियो हमारा सही ऑप्शन है। नेक्स्ट है we have to dial dash number to call the police in case of an emergency. बच्चों, अगर हमें कोई इमरजेंसी होती है कभी तो हम किस नंबर पे कॉल करके पुलिस को बुलाते हैं? 101, 100, 102। तो बच्चों, 100 पे हम कॉल करते हैं पुलिस को। We must throw the garbage in the. बच्चों, हमें हमेशा कचरा कहाँ फेंकना चाहिए? डस्टबिन, क्लासरूम और पार्क। तो बच्चों, हमें हमेशा कचरा डस्टबिन में फेंकना चाहिए। Always wash your hands before each. बच्चों, हमें हमेशा हमारे हाथ किसके पहले धोने चाहिए? गेम, मील और रन। तो बच्चों, मील हमारा यहाँ सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है बच्चों, स्टेट ट्रू और फॉल्स। बच्चों, यहाँ पे ट्रू और फॉल्स हमें बताना है। The national fruit of India is apple. बच्चों, हमारा जो नेशनल फ्रूट है वो एप्पल है। तो बच्चों, ये फॉल्स है, हमारा नेशनल फ्रूट है मैंगो। ओके, नेक्स्ट है बच्चों, the red light means to stop at the traffic signal. बच्चों, रेड लाइट का मतलब होता है कि हमें ट्रैफिक सिग्नल पे रुकना चाहिए, ये बिल्कुल सही है। Water is use for bathing. बच्चों, पानी नहाने के काम आता है, ये भी ट्रू है। Always wash your hands before the meal. बच्चों, हमेशा खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद हमें हमारे हाथ धोने चाहिए, ये भी सही है। We can watch news on television. बच्चों, हम न्यूज़ टेलीविज़न पे देख सकते हैं, ये भी ट्रू है। नेक्स्ट है answer the following questions. Name the national animal of India. बच्चों, नेशनल एनिमल कौन है, कौन सा है हमारा इंडिया का? Tiger. Who treats you when you fall ill. बच्चों, जब आप बीमार हो जाते हैं तो आपको कौन देखभाल देखता है? Doctor. In case of a fire accident we dial the number. बच्चों, कभी फायर एक्सीडेंट होता है, कहीं आग लगती है तो हम किस नंबर पे कॉल डायल करते हैं? 101। नेक्स्ट है how many times a day should we brush our teeth. बच्चों, हमें दिन में कितनी बार अपने टीथ ब्रश करने चाहिए? ट्वाइस अ डे, यानी कि 2 टाइम्स। ओके, नेक्स्ट है बच्चों नेम द फोर डायरेक्शन. बच्चों फोर डायरेक्शंस के नेम बताइए। हमारी फोर डायरेक्शंस होती हैं north, south, east and west. ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों pictorial based question, question number 16, look at the given picture and fill in the blanks. First question है बच्चों, there is a dash black board in the picture. बच्चों ब्लैक बोर्ड कितने हैं पिक्चर में? 1, तो हम यहाँ लिखेंगे 1। नेक्स्ट है there are dash in the sky. बच्चों स्काई में क्या दिखाई दे रहे हैं, क्लाउड्स या बर्ड्स? तो बच्चों हमें क्लाउड्स दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पिक्चर में देखिए सभी को यहाँ क्लाउड्स दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ लिखेंगे क्लाउड्स। नेक्स्ट है बच्चों descriptive questions, how many traffic lights are there. बच्चों ट्रैफिक लाइट्स कितनी होती है हमारी? 3 traffic lights are there, red, yellow and green. Red यानी कि रुकना होता है, येलो की get ready and green means go. Next है बच्चों in which direction does the sunrise. बच्चों हमारा सूरज कौन सी डायरेक्शन में उगता है? तो sun rises from the east. ठीक है, ईस्ट डायरेक्शन से सन उगता है। तो इस तरह से बच्चों आप सभी को अपनी Worksheet को सॉल्व करना है। आई होप बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में दिए गए कमेंट बॉक्स में आप सभी मुझे कमेंट ज़रूर करके बताइए कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.